कुलू जिला में टैक्सी यूनियन के चुनाव शांती पून तरीके से संपन हुए, इन चुनाव में 131 टैक्सी आप्रेटर्स में से 121 टैक्सी आप्रेटर्स ने मतदान किया, चुनाव में प्रधान पद पर युवराज ठाकुर और उप्रधान पद पर वीर सिंग ने गालेट पेपर के माध्यम से प्रधान उप्रधान महासचिव और कोशा धेक्षपत के लिए मद्दान किया गया। इसमें 131 टैक्षी ओपरेटरों में से 121 टैक्षी ओपरेटरों ने भाग लिया। प्रधान पत के लिए युवराज ठाकुर को 16 मतों से विजय घोशित किया गया उप्रधान पत के लिए एक वोट से वीर सिंग विजय हुए वहीं महसाची पत के लिए हरी राम लगातार तीसरी बार विजय ता घोशित किये गये और कोशा धेक्ष्ट के लिए राजेश महंत विजही रहें नवन्यूक्त प्रधान इवराज ठाकों ने बताया कि हर दो साल के बाद कुलू टैक्सी यूनियन की नई कारेकारणी का गठन होता है उन्होंने सभी टैक्सी ओपरेटरों का अभार जताया और उनकी समस्याओं और मांगों पर गौर करने का आश्वासन दिया नवन्यूक्त प्रधान ने का कि सरकार ने टैक्सी ओपरेटरों पर जबरन जीपीय सिस्टम और टैक्सी मीटर लगाने के निर्देश दिये हैं उन्होंने का कि टैक्सी ओपरेटर इसका विरोध कर रहे हैं और आगामी समय में कानूनी तोर पर इसके लिए लड़ाई भी लड़ी जा रही है बहुत बड़ी है हम काम करेंगे आगे कार यह करेंगे जो भी चुनाब होएं बहुत शांती पूर्व होगे सभी मैं तो सभी ऑपरेटर भाई हैं को ड्राइवर भाई का धन्याबाद करना चाहूंगा जिनने एक बार फिर से मुझे प्रदान के काविल सम वही कुलू टैक्सी यूनियोन के लगातार तीसी बार बने नवन्युक्त महसाची भारी सिंग ने बताया कि पिछले कई वर्षों से कुलू टैक्सी यूनियोन के लिए काम कर रहे हैं और आगे भी टैक्सी ऑपरेटरों की उमीदों पर खरा उतरने की कोशिश की जाएगी सिटी चैनल के लिए कुलू से दिलिव ठाकुर की रिपोर्ट